सब्सक्राइब कीजिए mom on home को, बेल आइकन को दबाइए यूनिक रेसिपी, प्रोडक्ट रिव्यू और व्लॉग को सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है मेरे चैनल mom on home पे। मैं पिंकी फिर लेके आई हूँ आप सबके लिए एक यूनिक रेसिपी। और आज की रेसिपी है मूली का अचार। ये अचार बहुत ही खास है, ये झटपट बन जाता है।
मूली का अचार बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे मूली। तो मूली को हम सबसे पहले छीलेंगे। मूली मैंने छील ली है। अब इसका आप चाहे तो गोल काट सकते हैं, चाहे तो आप लंबा काट सकते हैं। मैं इसको गोल काटने वाली हूँ। मूली हमने काट ली थी गोल गोल। देखिए ये पूरी आधी किलो मूली है। और Sabut masale में है मेथी दाने, kalonji, Saunf, sarso, jeera, ajwain, jeera powder, Hing powder, black salt, aamchur powder. और बाकी Pise मसालों में है नमक, हल्दी, laal mirch powder, dhania powder. तो घर के मसालों से ही ये अचार बन जाता है, हमें और कोई मसाले की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन लेंगे और जो अचार जो बनता है वो मस्टर्ड ऑयल में बनता है। तो सबसे पहले हम मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। इसको थोड़ा सा गर्म कर लेंगे मस्टर्ड ऑयल को। तेल हमारा गर्म हो गया है, तो इसमें हम सबसे पहले डालने वाले हैं सारे Sabut masale डालेंगे हम इसमें। मेथी दाने, jeera, Saunf, Saunf को थोड़ी ज़्यादा डालनी है, sarso, kalonji थोड़ी सी डालनी है। अब हम डालेंगे इसमें ajwain, ये देखिए पक गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे। तेल हमारा अभी भी गर्म है, पर हल्का सा थोड़ा सा फर्क पड़ गया है ताकि मसाले ना जले, इसलिए मैंने गैस बंद कर दिया था।
अब इसमें हम डालेंगे Hing पाउडर।
अब इसमें डालेंगे हम aamchur powder दो चम्मच छोटी चम्मच से, dhania powder एक चम्मच पूरा फुल, और laal mirch powder एक चम्मच, हल्दी एक चम्मच से थोड़ा सा कम, और नमक एक चम्मच। और इसके अलावा हम डालेंगे ब्लैक सॉल्ट, jeera powder थोड़ा सा। इनको मिक्स कर देंगे ताकि पक जाए गुनगुने तेल में। अगर हम तेल गुनगुना नहीं रखेंगे और एकदम तेज गरम तेल होगा तो ये सारे मसाले जल जाएंगे, तो स्वाद बहुत बेकार हो जाएगा, इसलिए तेल थोड़ा ठंडा करना पड़ता है। सारी mooli डालने के बाद मैंने गैस को दोबारा से ऑन कर दिया है और लो फ्लेम पे कर दिया है। अब mooli को हम इस पर मिक्स करेंगे। यह अचार इंस्टेंट बन जाता है घर के मसालों से ही और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसे हम दो से तीन मिनट तक ऐसे ही फ्राई करेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे, ताकि mooli जो है उसको पूरी पकानी नहीं है, उसको आधी कच्ची आधी पक्की रखनी है। mooli को पकाते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। गैस को अब हम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए मूली का अचार हमारा बनके तैयार है। इस अचार की खासियत है, इसे धूप लगाने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी बर्तन में आप स्टोर करके रख दीजिए और दो से तीन दिन चार दिन आप इसे खा सकते हो। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये अचार। और इसी तरीके से हम गाजर का अचार भी बना सकते हैं। तो आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करें। मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। मैं आपको मिलती हूँ अगली वीडियो में। जब तक के लिए bye bye and take care.